हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Neeraj Arora classes. और आज हम लोग रिवाइज करने वाले हैं इनकम टैक्स का बेसिक्स। ओ रुक जाओ सर, बेसिक्स बहुत आसान होता है सर, बेसिक्स एग्जाम में नहीं आता है। भाई देखो, कुत्ता पालो बिल्ली पालो, गलत फहमी मत पालो। ये जो बेसिक का चैप्टर सर हम जो रिवाइज करने वाले हैं, ये आपके एग्जाम में कम से कम चार मार्क्स का आ सकता है, फोर मार्क्स का। और अगर सर मैं इसकी बात करूं कि भाई ये करना क्यों ज़रूरी है, सर ये चार नंबर ना फ्री के होने वाले हैं उन बच्चों के लिए जो बच्चे पढ़ाई करके गए हैं। जो बच्चे पढ़ाई नहीं करके गए भाई, उन बच्चों के लिए सर ये चार नंबर जो है बिल्कुल खो जाएंगे। तो इसलिए सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग जो है किसी भी हाल में सर इस चैप्टर को छोड़े ना, नहीं तो सर आपको हो सकती है बहुत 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 ज़्यादा दिक्कत, और मैं नहीं चाहता सर हमारा कोई भी स्टूडेंट सर दिक्कत में फंसे, राइट। तो चार नंबर के लिए इसकी तैयारी करके जाइए सर। आप लोग, आप सर मैराथन डालोगे इनकम टैक्स की या नहीं? मैराथन नहीं सर, मैं चैप्टर वाइज रिवीजन कराता जाऊंगा, कोई कमिटमेंट नहीं कर रहा क्योंकि बाद में आप लोग फिर बहुत सुनाते हो मुझे, तो कोई कमिटमेंट नहीं कर रहा सर, लेकिन ये बात पक्की है आपको कम से कम इनकम टैक्स के छः से सात चैप्टर, पाँच से छः चैप्टर, चलो पाँच, थोड़ा कंफर्ट जोन लेके चल रहा हूँ, पाँच से छः चैप्टर आपको अच्छी तरह रिवाइज कराऊंगा, जिसमें सर पहला चैप्टर जो हम लोग रिवाइज करना शुरू कर रहे हैं अब, जो कि बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर ये तो आपकी बुक है तो हमारे पास है नहीं, कोई बात नहीं बेटा, हम इंस्टीट्यूट की बुक से रिवाइज करेंगे, डोंट वरी एट ऑल। जब भला कर रहे हो तो पूरा करो, पूरा करो भाई, थोड़ा क्यों करना है ना। आप लोग इतना मान सम्मान, इतना प्यार देते हैं और इतना कुछ आपने दिया है, जो भी है, जो भी है हमारे पास वो आप लोगों की वजह से, तो पूरा भला करेंगे भाई। आइए तो बेसिक कॉन्सेप्ट्स की बात करते हैं सर। बेसिक कॉन्सेप्ट में सर हमें सबसे पहले जो है क्या समझने का, और याद रखिएगा एमसीक्यूज आने के बाद एक एक चीज़, एक एक टॉपिक, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, राइट। तो सबसे पहले सर टैक्स के लिए क्या है, टैक्स में सर मैं आपको सिंपल सी बात बोलूंगा, टैक्स क्या है सर, कंपलसरी कंट्रीब्यूशन। कुछ वर्ड सर मैंने एक्स्ट्रा ऐड किए हैं क्योंकि मैं कभी कभी जब आईसीआई की डेफिनेशन से या कॉन्सेप्ट से सेटिस्फाई नहीं होता तो मैं अपने उसके अंदर वर्ड्स ऐड कर देता हूँ। So what is tax, it is compulsory contribution है सर एक सिटीजन का towards the government, right, towards the, ऐसे जनरली हम लोग रेवेन्यू बोल देते हैं। सो टैक्सेस दो तरह के, direct taxes, indirect taxes. Direct taxes जिनका बर्डन शिफ्ट नहीं हो सकता, इनडायरेक्ट टैक्सेस जिनका बर्डन शिफ्ट हो सकता है, कर सकते हैं, हो या ना हो कर सकते हैं अगर, तो सर वो इनडायरेक्ट टैक्स है, इस बात को याद रखिएगा, right. Direct taxes are progressive in nature, indirect taxes are regressive in nature, okay. एक बात और आपको बता दूं सर, हर टैक्स के जो है दो दो तरह के इफेक्ट आते हैं, एक आता है सर इमीडिएट इफेक्ट और एक आता है sir ultimate effect. So immediate और अल्टीमेट सर अगर एक ही व्यक्ति पे हो वो उसे आगे बदल नहीं सकता तो वो डायरेक्ट टैक्स है, और इमीडिएट और अल्टीमेट सर अगर किसी व्यक्ति पे शिफ्ट किया जा सकता है, इमीडिएट किसी पे और अल्टीमेट किसी पे, तो सर वो बन जाता है हमारा इनडायरेक्ट टैक्स, राइट। चलिए सर इसके बाद सर हम बात करते हैं वाई टैक्सेस आर लेविड। तो सर ये गवर्नमेंट के लिए सोर्स ऑफ रेवेन्यू है और गवर्नमेंट के लिए सर मॉनिटरिंग और कंट्रोल का तरीका भी है हमारे देश को, हमारे देश में होने वाली गतिविधियों को। इनकम टैक्स सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट के लिए सोर्स ऑफ रेवेन्यू नहीं है, इनकम टैक्स लगा के गवर्नमेंट जो है बहुत चीज़ों को रेगुलेट भी कर सकती है, मैन्युफैक्चरिंग को सेक्टर को बढ़ावा देना चाहती है उसको बढ़ावा दे दे। मान लेते सर किसी इंडस्ट्री को सर वो आ, कहती है कि भाई हम डिमोटिवेट करना चाहते हैं, उसको डिमोटिवेट भी किया जा सकता है। Now something very important from MCQ point of view, MCQ multiple choice question point of view के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सर ये। सो देखिए तीन आर्टिकल आपने याद रखने हैं जब हम इनकम टैक्स के बेसिक्स पढ़ते हैं, 245, 246, 265।
राइट। और एक आपने एंट्री नंबर याद रखनी है, entry number 82 of list number 1। So ध्यान से सुनिएगा जो बातें बोलने जा रहा हूँ। आर्टिकल नंबर 245 ने पावर दी थी कि पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों जो है लॉ बना सकते हैं, इनमें लड़ाई ना हो जाए इसलिए आर्टिकल 246 से डिवाइड कराई गई थी ये पावर। आर्टिकल 246 ने कहा था कि भाई देखो बात ऐसी है, पार्लियामेंट लॉ बना सकता है उन मुद्दों पे, उन मैटर्स पे जो list one of constitution, list one of seven schedule of constitution of India में लिखे हैं। स्टेट लेजिस्लेटिव लॉ बना सकता है उन मुद्दों पे जो sir list 2 of schedule number 7 of constitution of India में लिखे हैं, राइट। अब सर उस पावर का इस्तेमाल करते हुए जो है सर लॉ बनाया गया इनकम टैक्स पे, इनकम टैक्स एक्ट 1961। अच्छा, लिस्ट 1 की entry, entry number 82 of union list, list 1 को यूनियन लिस्ट भी बुलाते हैं, याद रखिएगा। लिस्ट 1 की जो एंट्री है सर वो पावर देती है कि भाई आप जो है इनकम टैक्स पे लॉ बना सकते हो, राइट। और उस पावर को यूज करते हुए सर लॉ भी बनाया गया। और याद बता दूं, आपको याद करा दूं एक बार कि एंट्री नंबर 82 क्या बोलती है, taxes on income other than agricultural income. यहाँ पे आपको खुश होने की जरूरत नहीं है कि सर एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स ही नहीं है। एग्रीकल्चर इनकम पे बेटा टैक्स लगता है, लेकिन पार्लियामेंट के पास टैक्स लगाने की पावर नहीं है, वो पावर जो है वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के पास है। अच्छा जी, देन इनकम टैक्स लॉ कैसे बनाए सर? देखिए जब मैं बोलता हूँ income tax law, law is a broad word और लॉ के अंदर से बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे कि income tax act, income tax rules, circulars, notification, case laws और साथ साथ में सर आपकी एनुअल फाइनेंस एक्ट, राइट। ये सब मिला के जो है आपकी इनकम टैक्स एक्ट बनाती है। इंटरमीडिएट या आईपीसीसी के कोर्स की बात करता हूँ। अच्छा, ये वीडियो सर दोनों कोर्सेज के लिए एप्लीकेबल है, चाहे ओल्ड कोर्स है चाहे न्यू कोर्स है, डोंट वरी एट ऑल, दोनों के लिए सर ये वीडियो जो है एप्लीकेबल है। एक बात आपको और बता दूं, फाइनल में सीए फाइनल के लिए सर ऑडिट क्लासेस मैंने लॉन्च कर दी है, मई 2020 अटेम्प्ट, मई 2021 एग्जाम्स ऑनवर्ड सर वो क्लासेस जो है आपके लिए अवेलेबल है, एडू 91 पे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। आइए, और सबको बता दीजिएगा, काफी बच्चे सर सीए फाइनल के ऑडिट को लेकर परेशान रहते हैं, इंतजार कर रहे थे, उनका प्यार इतना दिखाया उन्होंने कि मुझे आना पड़ा। आइए, इनकम टैक्स एक्ट 1961 में सर कुछ खास ऐसा पढ़ने के लिए नहीं है, कुछ खास बताया भी नहीं गया है, बस यहाँ पे आपको फोकस रखना है कि सर सबसेक्शंस हो सकते हैं या क्लॉजेस हो सकते हैं एंड सब क्लॉजेस हो सकते हैं। जब चीज़ें आपस में एक जैसी होती हैं, यानी कि सर जब रिलेटेड चीज़ों की बात चल रही है तो सेक्शन सबसेक्शन में बात करता है, जब सर चीज़ें अनरिलेटेड होती है तो सेक्शन क्लॉजेस के माध्यम से जो है आपसे बात करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको दिखाऊं कि सेक्शन 2 और section 10 of income tax act 1961 में क्लॉजेस दिए हुए हैं, जबकि सर सेक्शन 5 उठा लो या सेक्शन 9 उठा लो या सेक्शन 5 उठा लो या फिर सर सेक्शन आप मान लीजिए आ, कोई और सेक्शन उठा लीजिए, कोई भी सेक्शन रैंडमली बोल दीजिए, सेक्शन 24 उठा लीजिए, वहां पे सर आपको जो है सब सेक्शंस दिखने चाहिए, दिखते हैं, राइट। ये पोर्शन सर मुझे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत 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 इंपॉर्टेंट लगता है कि प्रोविजो और एक्सप्लेनेशन का क्या रोल होता है। प्रोविजो, प्रोवाइजो जो भी आप बोलना चाहते हैं, तो प्रोविजो जो है सर मैं आपको बता दूं कि वो एक्सेप्शंस बताता है, जिस भी सेक्शन के नीचे वो लगता है उस सेक्शन की या उस सबसेक्शन की या उस क्लॉज की वो क्या बताता है, exception. Provided that, provided further that, provided also that, इस तरीके से प्रोविजो हमारे होते हैं। फर्स्ट प्रोविजो जनरली से प्रोवाइडेड दैट होता है, उसके बाद प्रोवाइडेड फर्दर दैट होता है, उसके बाद से सारे प्रोविजो एक जैसे दिखते हैं, राइट। ये बात याद रखिएगा, आपसे सर एमसीक्यू में पूछ सकते हैं कि प्रोविजो क्यों डाले जाते हैं लॉ के अंदर, तो याद रखिएगा प्रोविजो डाले जाते हैं इसलिए ताकि कंडीशंस जो है वो बताई जा सकें या एक्सेप्शन जो है वो बताई जा सके। अगर ऐसे एमसीक्यू पूछता है तो आपका फोकस सर एक वर्ड पे होना चाहिए जिसका नाम है क्या, एक्सेप्शन, राइट। अब बात करते हैं एक्सप्लेनेशन, ये भी सर बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सर जब भी लॉ पढ़ेंगे और इन ये भी सर एक इनकम टैक्स लॉ ही है। लॉ के अंदर भी सर आपको बहुत जगह पे क्या मिलेंगी, सेक्शन के साथ एक्सप्लेनेशन मिलेंगी, और एक्सप्लेनेशन का सर एक ही पर्पस होता है, वो क्या है, क्लैरिफिकेशन। याद रखिएगा एक्सप्लेनेशन का एक ही पर्पस होता है, क्लैरिफिकेशन, और ये भी आपसे जो है एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है, तो आपको ये ध्यान रखने का है बिल्कुल। अच्छा जी, अब बात करते हैं सर इसके बाद आगे बढ़ के फाइनेंस एक्ट। हमारे सर एग्जाम मई ट्वेंटी नवंबर ट्वेंटी में अगर आपके एग्जाम है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, और आपके लिए एप्लीकेबल रहेगी क्या, आपके लिए एप्लीकेबल रहने वाली है finance act 2019, right. Income tax rules भी हमारे पास, इनकम टैक्स रूल्स में सर ज़्यादा पढ़ाई हम लोग नहीं करते हैं, रूल्स हम बच्चों को याद नहीं कराते हैं, रूल्स का जो मेन पॉइंट होता है, जो कॉन्सेप्ट होता है वो समझा देते हैं, लेकिन याद नहीं कराते हैं बच्चों को रूल नंबर। अच्छा जी, देन आते हैं सर्कुलर नोटिफिकेशन। सर्कुलर नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करता हूँ गाइज, सर्कुलर नोटिफिकेशन सर हमारे लिए सीबीडीटी जो है वो इशू करते हैं। एक बात याद रखिएगा, सर्कुलर एसएससी पे बाइंडिंग नहीं होता है, वो इनकम टैक्स अथॉरिटीज पे बाउंड बाइंडिंग होता है। असेसी उसका एडवांटेज ले सकते हैं, लेकिन सर एसएससी के ऊपर कोई कंपल्शन नहीं है कि उनको सर्कुलर फॉलो करने ही करने हैं। बहुत बढ़िया, ओके। सो ये देखिए, the department is bound by circulars, while such circulars are not binding on assessee, they can take advantage of the beneficial circulars. आप लोग अगर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में सर्कुलर्स का एग्जांपल दे दें तो मेरा दिल बहुत खुश होगा। प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा एक बार, राइट। अच्छा जी, रिवीजन साथ साथ, और अगर बाई चांस आपने ये चीज़ें नहीं पढ़ी हैं, सच बता रहा हूँ, अगर आपने चीज़ें नहीं पढ़ी और आप पेपर देने जा रहे हैं, सर आपने बहुत बड़ा पाप किया है, आपको शर्म आनी चाहिए, आप मुझसे डांट खाएंगे, आप मुझसे सुन लेंगे इस बारे में, क्योंकि कई बच्चे सर इनकम टैक्स में फेल हो जाते हैं और बोलते हैं कि सर हम तो फेल हो गए। अभी हमारे एक स्टूडेंट के सर 83 मार्क्स आए हैं, और मैं बताता हूँ हमारे एक हमारे कोई ना कोई स्टूडेंट होगा जो सर इनकम टैक्स में फेल भी हुआ होगा। ये क्या है सर, इतना वेरिएशन क्या है? सेम वीडियो से पढ़ रहे हैं, सेम किताब से पढ़ रहे हैं, सेम बंदे से पढ़ रहे हैं, सेम तरीके से नहीं पढ़ रहे ना। ये 83 मार्क्स वाले बच्चे ने क्या किया होगा, इसने sir study material, RTP, MTP, suggested answer चूस के चला गया होगा, खा के चला होगा सर, बिल्कुल निचोड़ लिया होगा सर इसने। और ये फेल वाले बच्चे ने क्या किया होगा, हवाबाजी, सिर्फ हवाबाजी, पढ़ाई नहीं करी, पढ़ने की एक्टिंग करी है। एनीवेज चलिए, सर्कुलर नोटिफिकेशन सर बहुत इंपॉर्टेंट सर, आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये क्वेश्चन सर आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। और याद रखिएगा सर, सर्कुलर डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होते हैं, एसएससी पे बाइंडिंग नहीं होते हैं। ऐसी सर नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन कौन इशू करता है सर? सेंट्रल गवर्नमेंट इशू कर देती है। बेसिकली सीबीडीटी को एम्पावर कर दिया। सीबीडीटी कौन बेटा? Central board of direct taxes. यहाँ पे दो मिनट रुक के आपको ये भी बता दूं कि हमारे देश में सर काम कैसे होता है। तीन ऑर्गन है, सबसे पहले लेजिस्लेटिव, फिर एग्जीक्यूटिव, फिर है जुडिशरी, राइट। लेजिस्लेटिव लॉ बनाता है, एग्जीक्यूटिव सर उसको उसको जो इंप्लीमेंट कराता है, जुडिशरी उसको इंटरप्रेट करती है। ध्यान सुनिएगा मेरी बात को। हमारे लिए सर एग्जीक्यूटिव ऑर्गन बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि सर वही बन जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट। लेजिस्लेटिव ऑर्गन की बात करूंगा सेंट्रल लेवल पे, ये भी याद रखिएगा इंडिया एक फेडरल नेशन है। फेडरल नेशन होने का मतलब है सर दो या दो से ज़्यादा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है पैरेलली रन करती है। इंडिया एक फेडरल नेशन है सर, यहाँ पे सेंट्रल लेवल पे जो है पार्लियामेंट है और स्टेट लेवल पे जो है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है। पार्लियामेंट में दो हाउस है, लोकसभा, राज्यसभा। ओके, बहुत बढ़िया। आइए सो uh, आजकल एक बात आपको और बता दूं, जितने भी लॉ मिलेंगे सर आपको, सब लॉ में सर क्या है, पावर जो रूल्स बनाने की है, नोटिफिकेशन इशू करने की है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दे दी जाती है। सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब सर मिनिस्ट्री के पास आ जाती है। इनकम टैक्स पढ़ते समय जो मिनिस्ट्री हमारे माइंड में रहनी चाहिए वो मिनिस्ट्री होती है ministry of finance, right. Okay, so ministry of finance के सर पांच डिपार्टमेंट्स है। हमारे काम का जो डिपार्टमेंट है वो है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू, और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के सर बोर्ड है सीबीडीटी एंड सीबीआईसी। अभी हम लोग बात कर रहे हैं सर सीबीडीटी के बारे में, that is central board of direct taxes. बहुत बढ़िया। केस लॉ सर सिंपली क्या है, they are decision given by the court. अगर sir supreme court, that is the apex court of India, अगर सर कोई डिसीजन देता है तो that is applicable to whole of India, basically that becomes law of land. और हाई कोर्ट अगर कोई डिसीजन देता है that become the law of that particular jurisdiction जिसका वो हाई कोर्ट है। ओके, केस लॉ के बारे में सर आईसीएआई साफ साफ बोलता है कि भाई they will be dealt at the CA final level. आइए सर दो मिनट के लिए अपनी बुक पे जा रहा हूँ सर, घबराने की जरूरत नहीं है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बस कुछ मैंने चीज़ें अच्छे से लिखी हुई हैं, वो समराइज वे में लिखी हुई है, इसलिए यहाँ पे जा रहा हूँ। अच्छा, इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, आपको थोड़ा सा कनेक्शन जो है सर वो लॉ और इनकम टैक्स के बारे में बता दूँ कि क्या जो है वो कनेक्शन जो है बनता है। देखिए, what is law, rules and regulation आपको बताना चाहिए, these are rules and regulation. Why? अच्छा सर, टैक्स में हम लॉ क्यों पढ़ रहे हैं बेटा, टैक्स लॉ ही है। We are studying income tax act 1961, income tax act, act बोले तो law, right. So what is law? Law means rules and regulation to be followed by people of a particular country or a state or sometimes even a particular state. Why we need law? To bring uniformity to manage activities such as trade and commerce or to ensure what? Peace and harmony. अच्छा जी, who makes the law? अब सवाल आता है जी, लॉ बनाता कौन है? लॉ बनाता कौन है? लॉ बनाता है सर हमारा लेजिस्लेटिव ऑर्गन। कम ऑन, कौन बनाता है जल्दी बताइए? लेजिस्लेटिव ऑर्गन। ओके, अच्छा जी, अब उसके बाद बात करते हैं सर हम लोग किसकी, फेडरलिज्म की। What is federalism? बहुत सिंपल है सर, फेडरलिज्म क्या है? फेडरलिज्म वो है सर जहां पे आपके पास जो है दो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चलती है। वृंदा को फोन कर ले एक बार। दो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो पैरेलली चलती है sir, right. It can be defined as government, जैसे मैंने आपको बता दिया दो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या दो से ज्यादा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है पैरेलली चलती है। Now in organs के बारे में हमारी बातचीत हो चुकी है। एनीवेज ये सब चीज़ें हम सब जो है आराम से पढ़ चुके हैं। अब आ जाते हैं सर मेन मुद्दे पे, वो है charging section. So income tax act का चार्जिंग सेक्शन हम पढ़ लेंगे, लेकिन सर मैं आपको बता दूं इनकम टैक्स एक्ट का चार्जिंग सेक्शन वन क्या है। हर एक्ट का चार्जिंग, हर एक्ट का सेक्शन वन आपको क्या मिलेगा, extent commencement and application, right. तो एक्सटेंट कमेंसमेंट शॉर्ट टाइटल भी होता है उसके अंदर, extent short title commencement and application कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, income tax act is applicable to whole of India और income tax is applicable to whole of India excluding Jammu and Kashmir. मुझे बताइएगा क्या इनकम टैक्स पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल है या एक्सक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर पे एप्लीकेबल है, मुझे जरूर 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 बताइएगा। अच्छा जी, चलिए आगे चलते हैं सर। चार्जिंग सेक्शन है सर हमारा section four. Section sir charging section किसी भी टैक्स लॉ में एक स्पाइनल कॉर्ड की तरह देखा जाता है, एकदम सर इंपॉर्टेंट सेक्शन की तरह जो है वो देखा जाता है, और इसलिए चार्जिंग सेक्शन को सर हमें बिल्कुल भी जो है वो मिस नहीं करना है।
और वैसे ही सर इनकम टैक्स एक्ट में भी चार्जिंग सेक्शन की बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। चार्जिंग सेक्शन सेक्शन नंबर 4 की चार्जिंग सेक्शन सर अगर मैं क्रक्स निकालूं सर, ये तीन वर्ड निकल के आते हैं, total income, previous year and person. Come on, total income, previous year and person. और इसलिए सर ये सेक्शन जो है हमारे लिए एक बेस बना के दे जाता है कि टोटल इनकम, प्रीवियस ईयर और पर्सन आपको याद होना चाहिए। ये सर बेयर एक्ट का पोर्शन है और यहाँ पे सर मैं आपको दिखा रहा हूँ टोटल इनकम की डेफिनेशन जो हमारे किसी काम की नहीं है, बस एक बार पढ़ लेंगे। Total income means the total amount of income referred in section 5, यानी सेक्शन 5 जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स वाला सेक्शन है। देखिए अब रिवीजन चल रही है तो मैं आपके साथ रेफरेंसेस लेता हुआ चलूंगा, क्रॉस रेफरेंस लेता हुआ चलूंगा, आपको समझ आना चाहिए sir, right. So total income means the amount of income referred in section 5 computed in the manner laid down in this act. तो इस एक्ट में सर क्या मैनर बता रखा है, वेरी सिंपल, आप 5 हेड्स में ग्रॉस टोटल इनकम निकालेंगे, 5 heads set off plus clubbing करके ग्रॉस टोटल इनकम निकालेंगे, उसमें से आप डिडक्शन अंडर चैप्टर 6 से माइनस कर देंगे और तब जाके आपके पास क्या आ जाएगी, टोटल इनकम आ जाएगी। तो उसी टोटल इनकम पे टैक्स लगता है। टोटल इनकम कब की, प्रीवियस ईयर की टोटल इनकम की, किसकी टोटल इनकम की, पर्सन की। सो पर्सन की प्रीवियस ईयर की टोटल इनकम पर टैक्स लगता है, ऐसा बोलता है सेक्शन 4। सेक्शन 4 है सर चार्जिंग सेक्शन, और याद रखिएगा charging section it creates the liability to pay tax. Collection की बात नहीं हो रही है यहाँ पे, पेमेंट की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे आपकी लाइबिलिटी क्रिएट की जा रही है। तो अगर आप अगर आप पर्सन है तो आपकी प्रीवियस ईयर की टोटल इनकम पर टैक्स लगाने वाले हैं, राइट। आइए अब से इसी बात को लेके आगे चलते हैं। ये तीन वर्ड्स निकले थे हमारे पास, total income, previous year and person. तो टोटल इनकम की बात करूं सर सेक्शन 2 क्लॉज 45 में डिफाइंड है। इनकम की बात करूं सेक्शन 2 क्लॉज 24 में डिफाइंड है। प्रीवियस ईयर सेक्शन 3 में डिफाइंड है। असेसमेंट ईयर भी सर डिफाइंड है हमारे पास। पर्सन की definition sir section 2 clause 31 और एसएससी की डेफिनेशन 2 क्लॉज 7 में आपको जो है वो मिल जाती है, राइट right. तो कुल मिलाकर सर सेक्शन 4 आपको बहुत सारी चीजें दे जाता है जो हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहले गाइस हम लोग बात करेंगे प्रीवियस ईयर की, मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क करिए। और जो बच्चे डेफिनेशंस को इग्नोर करके जाते हैं सर उनका फ्यूचर मैं आपको बता रहा हूं कैसा है। जैसा आपको मेरी शक्ल नजर आ रही है ना, अंधकार ही अंधकार है आपके जीवन में सर जी, अंधकार ही अंधकार है अगर आपको प्रीवियस ईयर की डेफिनेशन आपने इग्नोर करी है तो। तो प्लीज जरा ध्यान से मेरे साथ पढ़ लीजिएगा। So previous year it's a financial year immediately preceding the assessment year. सुनने में आसान लग रहा है क्योंकि आप लोग पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं, लेकिन पता होना चाहिए it's a financial year preceding the assessment year. It starts on first April, ends on thirty first March. But in case of newly setup business और प्रोफेशन और new source of income which is coming into existence, come on guys, इन दोनों केस में आपका प्रीवियस ईयर कब शुरू होगा सर? शुरू होगा with the date of setting up of the business और प्रोफेशन और with the date on which the source of income comes into existence. और एंड कब होगा? थर्टी फर्स्ट मार्च पे। So very important question sir, क्या प्रीवियस ईयर ट्वेल्व मंथ से कम हो सकता है? आंसर इज यस, बिल्कुल कम हो सकता है सर। क्या प्रीवियस ईयर सर ट्वेल्व मंथ से ज्यादा हो सकता है? आंसर इज नो, कभी नहीं हो सकता है सर। क्या प्रीवियस ईयर सर किसी भी डेट पे शुरू हो सकता है? Answer is yes, in case of new source of income और in case of new business और प्रोफेशन सेटअप सर वो कभी भी जो है वो हम शुरू कर सकते हैं किसी भी डेट से। जिस डेट से हमारा बिजनेस शुरू होगा उस डेट से हमारा प्रीवियस ईयर भी जो है वो शुरू होगा।
ओके, लीजिए सर, आपसे सर क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्रीवियस ईयर के ऊपर। असेसमेंट ईयर की बात करते हैं सर, असेसमेंट ईयर बहुत simple sir, it is a period of 12 months commencing on first April every year and ends on thirty first March. So bare act सिर्फ इतना ही बोलती है, period of 12 months commencing on first April of every year. Okay, the year in which assessment is done is called the assessment year, while the year in respect of which in respect of the income of which assessment is done is called previous year. लीजिए सर, देन पर्सन, काफी सर बड़ी डेफिनेशन है, सेक्शन 2 क्लॉज 31 इंक्लूसिव मैनर में दे रखी है। ये देखिए, the definition is inclusive, that is a person includes, बोलिए पर्सन इंक्लूड्स यत्र तत्र सर्वत्र। कौन कौन आता है पर्सन में? यत्र तत्र सर्वत्र, इंडिविजुअल भी, एचयूएफ भी, कंपनी भी, फर्म भी, एओपी भी, लोकल अथॉरिटी भी, और कोई भी सर आपकी जुडिशियल आर्टिफिशियल जुडिकल पर्सन हो जिसको सर हम डायरेक्टली सू नहीं कर सकते, लेकिन किसी के, किसी के, किसी को बिहाफ, उसके बिहाफ पे किसी को सू कर सकते हैं, वो भी सर इसके अंदर जो है आती है, राइट। फिर एचयूएफ पे सर मैंने एक छोटा सा डिस्कशन दे दिया आपको। आपको सर एमसीक्यू में जो है ये पिटाई लगा सकते हैं एचयूएफ के बारे में पूछ के। सो एचयूएफ को सर हम इनकम टैक्स के पर्पज के लिए एक सेपरेट एंटिटी जो है वो ट्रीट करते हैं, और साथ साथ में सर एचयूएफ की अपनी कोई डेफिनेशन इनकम टैक्स एक्ट में नहीं दे रखी है। एचयूएफ को सर पर्सन के अंदर इंक्लूड कर रखा है। जो सर एचयूएफ का हेड ऑफ द फैमिली होता है उसे हम कर्ता बुलाते हैं। फिर इसके अंदर को पार्टनर्स होते हैं और सर मेंबर्स होते हैं। को पार्टनर्स के पास सर राइट आ जाता है by birth in the property of the HUF, exception है वो बता दूंगा। और मेंबर्स जो है सर वो होते हैं daughter in law, son in law and daughters children. Okay, अब सर दो स्कूल चलते हैं हमारे यहाँ पे एचयूएफ के, एक है दया भागा, एक है मिताक्षरा। अब आपके मन में चल रहा होगा सर ये तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं, अगर नहीं पढ़ा तो भाई गलती आपकी है, आपको ये पढ़ना चाहिए क्योंकि ये आपके एग्जाम में से पूछा जा चुका है और आने वाले समय में सर इससे आपकी वेटेज बढ़ती नजर आ रही है मुझे। सो दया भागा सर वेस्ट बंगाल और असम में फॉलो करते हैं, जहां पे सर बाय बर्थ किसी को प्रॉपर्टी में राइट नहीं मिलता है। मिताक्षरा जो है रेस्ट ऑफ इंडिया में फॉलो करते हैं, जहां पे बाय बर्थ जो है प्रॉपर्टी में राइट मिल जाता है। ओके, रेस्ट ऑफ इंडिया में फॉलो करते हैं। Then guys coming to the definition of assessee, इसके लिए सर मैंने एक बड़ा अच्छा सा चार्ट बना रखा है। ये देखिए, ये चार्ट आप लोग सर स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सकते हैं, ये आपको बहुत काम आने वाला है। डोंट वरी, ये सारी डेफिनेशन सर आपके आईसीआई के स्टडी मैट में भी दे रखी है। मैं बस अपनी बुक में से लिया था ताकि आपको मैं चार्ट जो है वो दिखा पाऊँ, आपको कोई किसी तरह की परेशानी ना हो। सो मीन्स एंड इंक्लूड्स दो तरह से डेफिनेशन दे रखी है। मीन्स जिससे कोई भी टैक्स या कोई भी सम ऑफ मनी लेना हो इस एक्ट में, वेरी सिंपल, मेरे साथ दो तीन बार रिपीट करेंगे याद भी हो जाएगी। जिससे कोई भी टैक्स या कोई भी सम ऑफ मनी लेना हो इस एक्ट में, वो एक असेसी है। And it includes every person. Very important question, every assessee must be a person but every person need not be an assessee. True. Every assessee must be a person but every assessee need not be a person. True, याद रखिएगा इस बात को। अच्छा जी, देन फिर इसके अंदर और कौन कौन आते हैं सर? जिसके अगेंस्ट कोई प्रोसीडिंग चल रही हो, जिसको हम असेसी मान लें या जिसको हम असेसी इन डिफॉल्ट मान लें। तीन ब्लॉक मैंने इसलिए बनाए थे। एक तो हो गया सर जिससे कोई टैक्स या कोई पेमेंट लेनी है इस एक्ट में। नंबर टू, जिसके अगेंस्ट कोई प्रोसीडिंग चल रही हो, ये इंक्लूड्स वाले में। नंबर, नंबर थ्री, जिसको सर हम डीम टू बी असेसी मान लें, सेक्शन 160 आप लोग याद कर सकते हैं, या जिसको हम असेसी इन डिफॉल्ट मान लें सर, इसमें हम क्या कर सकते हैं, असेसी इन डिफॉल्ट कब मानते हैं? फॉर एग्जाम्पल टीडीएस डिडक्ट करना था, टीडीएस डिडक्ट नहीं किया, तो सर हम सेक्शन में क्या मान लेते हैं इसको, असेसी इन डिफॉल्ट, तो वो भी असेसी है। अब प्रोसीडिंग चल रही हो किस बात को लेके, इनकम को लेके, लॉसेस को लेके, रिफंड को लेके। कम ऑन, इनकम को लेके, लॉसेस को लेके, रिफंड को लेके। इनकम या तो अपनी हो या in respect of which he is assessable. ऐसी लॉस या तो अपना हो या फिर उस पर्सन का जिसके लिए हम असेसेबल है। अब एग्जांपल नहीं दूंगा, यहाँ पे रिवीजन चल रही है। और सर साथ साथ में रिफंड या तो अपना हो या उस पर्सन का हो जिसको लेकर सर हम लोग असेसेबल हैं। लीजिए, ये हो गई सर अपनी असेसी की definition. Going back to institutes book, अब इंस्टीट्यूट की बुक में आप देखिए क्या है, आपको स्टेप्स बता रखे हैं जो सर आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ने हैं। क्यों नहीं पढ़ने बेटा, ये सब हम रेलेवेंट चैप्टर में जो है पढ़ेंगे, फॉर श्योर पढ़ेंगे। हाँ, अगर आप ये देखना चाहें तो मैंने आपको बता ही दिया था, बेसिक्स पढ़ने के बाद सबसे पहले रेजिडेंशियल स्टेटस निकालिए, फाइव हेड्स निकालिए, फिर उसके बाद क्लबिंग सेट ऑफ लगाइए। क्लबिंग सेट ऑफ लगाने के बाद सर आपके पास जीटीआई आएगी, डिडक्शन दीजिए, टोटल इनकम आ जाएगी। तो ये बात हमें हमेशा से हमेशा से याद रहनी चाहिए। कई बच्चे सर मिलते हैं उस उनको ये नहीं पता होता कि पहले क्लबिंग आएगी पहले सेट ऑफ आएगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि पांच हेड्स की इनकम, चलो वो तो हमें पता है साथ साथ क्लबिंग और सेट ऑफ कर लेते हैं, लेकिन इनमें चैप्टर का ऑर्डर क्या है, पहले क्लबिंग आता है सेट ऑफ आता है, मुझे बताइएगा जरा एक बार। पहले क्लबिंग करते हैं पहले सेट ऑफ करते हैं इनकम की, बड़ा मजा आएगा। देन गाइस बात करते हैं सर सरचार्ज की, very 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 important sir, most important mark करके जाइए सर इसको अपने एग्जाम के लिए। कैपिटल गेन के लिए भी सर इसके इसके अंदर जो है काफ़ी चेंजेस आए कैपिटल गेन वाले चैप्टर में, जब मैंने आपको जो मैंने वीडियोस कराई हैं, इवन सर वो वीडियो मैंने यूट्यूब पे भी अपलोड करा है, तो उसको जरूर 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 देख लीजिएगा। आइए कैपिटल गेन की सर, सरचार्ज की बात करते हैं। सरचार्ज सर आपको याद करना पड़ेगा। सरचार्ज के लिए भी इस बार जो है स्लैब बन गए हैं, जैसा कि हमने शुरू में पढ़ा था डायरेक्ट टैक्सेस आर प्रोग्रेसिव, तो यहाँ पर सर स्लैब बना दिए गए हैं। और स्लैब क्या बनाए गए हैं, up to fifty lakh no surcharge, fifty lakh से वन करोड़ टेन परसेंट, वन करोड़ से टू करोड़ फिफ्टीन परसेंट, टू करोड़ से फाइव परसेंट, फाइव करोड़ ट्वेंटी फाइव परसेंट और फाइव करोड़ से ऊपर भारत माता की जय थर्टी सेवन परसेंट याद रखिएगा। रिबेट अंडर सेक्शन 87 है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कोई बच्चा छोड़ के नहीं जाएगा, जो छोड़ के जाएगा उसे पाप चढ़ेगा, उसकी गर्लफ्रेंड उसके उसकी गर्लफ्रेंड के बच्चों से मामा बुलाएंगे, राइट। अच्छा, इस पर ऑफेंड मत हो जाना सर, आपने बीच में ऐसा क्यों कहा, अरे मजा ले रहा हूँ भाई, मजा ले रहा हूँ भैया। रिबेट अंडर सेक्शन 87 है very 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 important sir. Condition, सबसे पहले इंडिविजुअल रेजिडेंट होना चाहिए और उसकी total income up to five lakh होगी तभी आपको रिबेट मिलेगी। लेकिन सर एक प्रो पॉइंट आपको बता दूं कि जरूरी नहीं है सर फाइव लाख तक आपकी इनकम है तो सर आपको रिबेट मिलेगी और आपका टैक्स जीरो हो जाएगा। और रिबेट का अमाउंट कितना होता है, अमाउंट ऑफ टैक्स और बारह हजार पांच सौ विच एवर इज लेस. यहाँ पे एक बात मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा मित्रों कि भाई there are special there are incomes which are chargeable at special rate also, जैसे कि लॉटरी इनकम है, ट्रिपल वन ए की इनकम है, वन वन टू की इनकम है, वन वन टू ए की इनकम है, डिविडेंड इनकम है। सो इन सब पे आपको ध्यान रखना है कि सर इन इन इनकम पे जो है फ्लैट रेट लग जाता है टैक्स का। और फ्लैट रेट लगने के कारण सर हो सकता है पाँच लाख तक की इनकम पे भी आपको रिबेट मिलने के बाद भी आपका टैक्स जीरो जो है वो ना बने। कई बच्चे रट लेते हैं कि भाई पाँच लाख तक अगर इनकम है तो टैक्स जीरो है। देखिए इनिशियल स्टेजेस में वो ठीक रहता है, लेकिन लास्ट के स्टेज में वो ठीक नहीं रहता है। हेल्थ एंड एजुकेशन की सेस की बात करूं सर, याद रखिएगा चार percent sir health and education cess जो है लगता है, फोर परसेंट का।
ओके, देन इसके बाद से बाकी जो चैप्टर्स में आएंगे हम वहाँ पे उनको देख लेंगे। अच्छा जी, इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की बात करूँ सर, असेसी हमने पढ़ लिया, असेसमेंट कोई बहुत ज़्यादा सर डेफिनेशन दे ही नहीं रखी है, तो इंक्लूसिव मैंने में डिफाइन कर रखा है कि भाई असेसमेंट क्या होती है, हमें सर ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है, हमारे लिए इतना ही इवेल्युएशन करना, इनकम को कंप्यूट करना is assessment. Okay, then person की डेफिनेशन गाइस हमने ध्यान दे दिया इसके ऊपर। इसमें सर इंडिविजुअल के बारे में, एचयूएफ के बारे में मैंने आपको पढ़ा दिया है, बाकी सबके बारे में आप थोड़ा बहुत पढ़ना चाहे तो पढ़ लीजिएगा। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, AOP BOI, AOP is association of person, person मतलब सर अगेन कोई भी हो सकता है, चाहे पार्टनरशिप फॉर्म हो, चाहे कंपनी हो, चाहे इंडिविजुअल हो, लेकिन BOI is body of individual, again सिर्फ इंडिविजुअल्स जो हैं वो मिला के बना सकते हैं body of individuals, right. Then हमारे पास सर बात आती है कंपनी की। कंपनी सर हो सकती है इंडियन कंपनी या फिर foreign company, sorry domestic company या फिर फॉरेन कंपनी। डोमेस्टिक कंपनी में सर आ जाती है हमारे पास कौन कौन सी, इंडियन कंपनी या फिर कोई ऐसी कंपनी <coughs> जिसने डिविडेंड पेमेंट की अरेंजमेंट अपनी इंडिया वाली इनकम से इंडिया में कर रखा है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है सुनने में, एक आधी बार रीड करिए और ऐसे ही पढ़ के आप चले जाइएगा अगर ज़्यादा दिक्कत दे रहा हो तो आपको। फिर आती है हमारे पास फॉरेन कंपनी, ये चार्ट आप देख लेंगे तो आपके लिए बहुत हो जाएगा। बस ये चार्ट देख लीजिए, डोमेस्टिक कंपनी में Indian company, company which has made arrangement for declaring and paying dividend within India out of the income chargeable to tax in India. Foreign company, इन दोनों को छोड़ के जो कंपनी वो है फॉरेन कंपनी। फिर पार्टनरशिप फर्म की बात आ रही है सर, पार्टनरशिप फर्म में सर एलएलपी भी जो है वो इंक्लूडिंग होती है। किसी किसी सेक्शन में इनकम टैक्स में सर स्पेसिफिकली एलएलपी को एक्सक्लूड कर रखा होगा तो मैं उसकी बात माननी पड़ेगी। देन इनकम की बात आती है, इनकम की डेफिनेशन आई विल सजेस्ट एक बार जब आपने पूरा टैक्स पढ़ ही लिया है तो एक बार इसको रीड आउट कर लीजिए, इससे ज़्यादा इस पर ध्यान लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें सारी बातें सर अलग अलग चैप्टर्स में जो है कवर करते हुए जाते हैं, राइट। सो एक बार आप इसको पढ़ सकते हैं, ये पूरा आपको रीडिंग के लिए दे रहा हूँ मैं, concept of income under the income tax act, concept of revenue and capital receipt etcetera etcetera. ये आप एक बार जब पढ़ लेंगे सिर्फ अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए, तो सर उसके बाद जो है हम आगे बढ़ेंगे और इंडिया की डेफिनेशन पे आ जाएंगे। इंडिया सर देखिए लैंड मास तो है ही हमारे पास, टेरिटरी तो है ही हमारे पास, उसके बाद टेरिटोरियल वाटर्स भी हैं, कॉन्टिनेंटल शेल्फ भी, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन भी और अदर स्पेसिफाइड जोन्स भी हैं, बस इतना। Marginal rate, sorry maximum marginal rate को जरा याद रखिएगा, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मैक्सिमम मार्जिनल रेट क्या होता है? सो जो इंडिविजुअल पे हाईएस्ट स्लैब होता है वो including surcharge and including cess. So मैं यहाँ पे आपको निकाल के भी दिखा देता हूँ, बहुत सिंपल सिंपल सा काम है। कैलकुलेटर में देख लेता हूँ कहाँ पे रखा है भाई मेरा कैलकुलेटर, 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 आ जा भाई कैलकुलेटर। तो कैलकुलेटर यहाँ से जो है ना कोई पापी दुष्ट है जो उठा के ले गया, लेकिन कोई बात नहीं, मुझे मिल गया भाई कैलकुलेटर वापस से। सो देख लीजिए क्या रेट निकलेगा अपना। थर्टी परसेंट पे सबसे पहले भाई मैं थर्टी सेवन परसेंट का जो है वो लगाऊंगा सरचार्ज, तो थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट तो मेरा रेट था, उसके अंदर इलेवन पॉइंट वन मैंने और जोड़ दिया सरचार्ज लगा के, ये बन गया forty one point one, forty one point one. अब इस फोर्टी वन पॉइंट वन पे मैं लगाने वाला हूँ क्या, एजुकेशन सेस चार परसेंट का, वो आता है one point six four four, right. तो मैं टोटल कर देता हूँ तो बन जाता है forty two point seven four four. This is the maximum marginal rate of tax. ये आईसीएआई ने सर अपनी बुक के अंदर जहां तक मुझे लगता है लिखा नहीं है, maximum marginal rate of tax है कितना, मुझे लगता है कि नहीं लिखा है, आप लोग सर जरूर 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 जो है वो लिख लीजिएगा। ऐसी सर आता है average rate of tax. Average rate of tax की बात करूँ सर, ये भी मैंने डिफाइन कर रखा है, बहुत आसान है। आपने क्या करना है, अपने इनकम टैक्स कैलकुलेट करना है और सर उसे टोटल इनकम, टोटल इनकम को जो है आपने सर मतलब आपका income tax divided by your total income into hundred कर देंगे तो आपका एवरेज रेट आ जाएगा। एवरेज रेट का सर एज सच आप अपने कोर्स में कहीं यूज नहीं देखेंगे एक्सेप्ट टीडीएस में, जब आप सैलरी का टीडीएस जो निकाल रहे होते हैं तब आपको जो है काम आ सकता है। लीजिए सर, ये भी कुछ स्पेशल केसेस हैं, इनमें भी सर बात कर लेते हैं जल्दी से कि प्रीवियस ईयर जो है वो क्या होता है। तो अगर आपने पूरा का पूरा इनकम टैक्स एक्ट पढ़ लिया है तो, तो आपको समझ आएगा। अगर आपने अभी सर सिर्फ बेसिक्स वाला चैप्टर पढ़ा तो आपको समझ नहीं आएगा। तो यहाँ पे कुछ चीजें आपको दे रखी हैं, इनके लिए रेट भी स्पेशल है और इनके लिए प्रीवियस ईयर भी स्पेशल है। कैश क्रेडिट, अमाउंट बोरोड और repaid on hundi, hundi is a illegal loan, illegal loan समझ लीजिए। Unexplained expenditure, investment etcetera not fully disclose, unexplained money, unexplained investment. तो देखिए कैश क्रेडिट से बताता हूँ। कैश क्रेडिट क्या है सर, आपकी बुक्स में सर बहुत सारा कैश आ रहा है, आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे कहां से आ रहा है, तो वो कैश क्रेडिट जिस भी ईयर में सर आपकी बुक्स में आपने रिकॉर्ड किया था उस ईयर की उसको इनकम मान लिया जाएगा, वही प्रीवियस ईयर मान लिया जाएगा उसके लिए। देखिए एक बार पढ़ देते हैं। When sum is found credit in the books of the assessee and the assessee offers no explanation about the nature and source of the explanation और the explanation offered is not satisfactory, या तो एक्सप्लेनेशन दी नहीं या जो एक्सप्लेनेशन दी वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, तो जो भी सम सर क्रेडिट हुआ है उसको सर हम क्या मान लेंगे, income of the assessee of that previous year, right, जिस प्रीवियस ईयर में सर वो क्रेडिट हुआ था। ऐसी अनएक्सप्लेन्ड इन्वेस्टमेंट, आपने इन्वेस्टमेंट करी थी, बाद में सर आपका केस खुला, आपसे पूछा गया भाई इस इन्वेस्टमेंट का सोर्स बताओ, या तो आप एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाई या जो एक्सप्लेनेशन दी थी सर वो प्रॉपर नहीं थी, तो जिस ईयर में सर आपने इन्वेस्टमेंट करी थी उस ईयर में ही, उसी ईयर को हम उसका प्रीवियस ईयर मान लेंगे, ओके, यानी जिस ईयर में आपने इन्वेस्टमेंट की थी। ऐसी बच्चों अनएक्सप्लेन्ड मनी, अनएक्सप्लेन्ड मनी क्या है sir, unexplained money simple sir क्या है आपके पास सर, आप ओनर हैं अनएक्सप्लेन्ड मनी के, ज्वेलरी के या किसी अदर वैल्यूएबल आर्टिकल के जो आपकी बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं है और सर आप उसके बारे में एक्सप्लेनेशन दे नहीं पा रहे या दे रहे हैं तो सर वो सही नहीं है, तो असेसिंग ऑफिसर क्या करेगा, the money and the value bullion आपकी इनकम मान ली जाएगी। कब, जब सर आपको पाया गया उस मनी का ओनर जिस ईयर में, उन्नीस बीस में आपको पकड़ा गया तो उन्नीस बीस की इनकम मान ली जाएगी, राइट। Then क्योंकि अच्छा उन्नीस बीस की क्यों मान ली जाएगी, because sir आपने रिकॉर्ड ही नहीं कर रखा ना, तो कोई हमारे पास बिल कोई डॉक्यूमेंट है ही नहीं। Then amount of investment etcetera not fully disclose, तो आपने सर गोल्ड खरीदा था पच्चीस हज़ार की उसकी वैल्यू थी, लेकिन आपने सर क्या किया था पंद्रह हज़ार का ही दिखा रखा था, आप पच्चीस हज़ार की वैल्यू थी नॉट फुली डिस्क्लोज, याद रखिएगा पच्चीस हज़ार की वैल्यू थी लेकिन आपने कितने का दिखा रखा था, पंद्रह हज़ार के दिखा रखा था परचेज, तो भाई जो रिमेनिंग दस हज़ार है आपकी इनकम में ऐड कर दी जाएगा। तो ये कब ऐड किया जाएगा, इसके लिए प्रीवियस ईयर कौन सा होगा, जिस ईयर में आपने गोल्ड परचेज करके उसकी वैल्यू को अंडर वैल्यू किया था उस ईयर में, उसी ईयर की इनकम में आपके अंदर जो आपकी इनकम के अंदर जो है ये अमाउंट ऐड कर दिया जाएगा।
अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर, आपने खर्चा किया, एक फाइनेंशियल ईयर में बहुत मोटा खर्चा किया, आप उस आप उस खर्चे का सोर्स, आपके पास वो खर्चा करने के लिए पैसे कहाँ से है, आप ये एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, तो जिस ईयर का खर्चा था उस ईयर की ही इनकम में आपका वो अनएक्सप्लेन्ड एक्सपेंडिचर जो है ऐड कर दिया जाएगा। ऐसी सर हुंडी का है, अमाउंट बोरोड और रीपेड ऑन हुंडी। अगर आपने अमाउंट बोरो किया हुंडी पे या आपने रीपे किया हुंडी पे, तो भाई या तो बोरो के टाइम पे या रीपेमेंट के टाइम पे आपके हाथ में जो है वो इनकम टैक्सेबल कर दी जाएगी, राइट। अगर देखिए where any amount borrowed on hundi has been deemed to be income, अगर एक बार सर बोरो के टाइम पे कर दी गई तो रीपेमेंट के टाइम पे नहीं होगी, as simple as that, right. Amount repaid shall include interest paid on the amount borrowed. लीजिए सर, सो बहुत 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 सिंपल है सर जी। आपने कोई भी सर ऐसी हरकत करी, unexplained expenditure, unexplained investment, amount under valued और अमाउंट बोरोड और रीपेड ऑन हुंडी, तो आपके प्रीवियस ईयर सर उसके लिए वही रहेगा जिस ईयर में आपने वो गड़बड़ करी थी। हाँ, बस एक ये था कि अगर सर आपको ओनर मान ओनर पाया गया किसी मनी का, बुलियन का, ज्वेलरी का जो आपने रिकॉर्ड नहीं करी, तो जिस ईयर में पाया गया उस ईयर में सर आपके ऊपर जो है वो उसी ईयर की इनकम उसको मान लिया जाएगा। अब इनके ऊपर sir special rate of tax भी one one five B B E, sir special rate of tax क्या है सर, सिक्सटी परसेंट है टैक्स, एक बार जरूर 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 देख लीजिएगा, पैरा फोर पॉइंट वन इसी चैप्टर का। लीजिए सर, तो सिक्सटी परसेंट सर आपका लगेगा, उसको पच्चीस परसेंट का जो है सरचार्ज लगता है और एजुकेशन सेस जो है वो चार परसेंट लगता है। इससे रिलेटेड सर एक डिस्कशन मैंने आपसे किया था पीजीबी के क्वेश्चन के अंदर, प्लीज देख लीजिएगा। आई थिंक सेवन नाइन ऐसा कुछ क्वेश्चन है, seven eight nine ten eleven में से कोई क्वेश्चन है, इन चारों में से कोई क्वेश्चन है, प्लीज जाके उसको देख लीजिएगा, राइट। सो ये लीजिए सर, हमारे पास ये जो स्पेशल रेट्स थे, मतलब जो स्पेशल केसेस थे वो भी हमने जो है कवर कर लिए हैं। और बस भाई अब देखते हैं वो केसेस जहां पे सर प्रीवियस ईयर की रूल की एक्सेप्शन भी माना जाता है जिन केसेस को। ये सर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पांच केसेस हैं जहां पे सर प्रीवियस ईयर रूल की एक्सेप्शन मिलती है। प्रीवियस ईयर रूल की एक्सेप्शन मिलती है मतलब सर जनरल रूल क्या होता है, income of previous year is assessed in the next year, but in these five cases income of previous year is assessed in the previous year itself. तो shipping business of non resident, सारी बातें एक्सप्लेन करी थी क्लास में। पर्सन इंडिया छोड़ के जा रहा है, AOP BOI artificial juridical person form for a particular event and person likely to transfer property to avoid tax. Class में बहुत अच्छा एग्जांपल दिया था मैंने आपको इसका, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और डिसकंटिन्यूड बिजनेस, ये पांच सर चीजें जो है आपने याद रखनी है अच्छे तरीके से। चार्ज मैंने आपको बता दिया है सर, टैक्स का रेट याद रखें। इंडिविजुअल रेजिडेंट के लिए, इंडिविजुअल रेजिडेंट के लिए, एचयूएफ के लिए, बीओआई के लिए, आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन के लिए याद रखिएगा। अच्छा एक बात मैंने बोली इंडिविजुअल रेजिडेंट के लिए, इंडिविजुअल नॉन रेजिडेंट के लिए भी यही है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। नॉन इंडिविजुअल रेजिडेंट के लिए भी यही है, याद रखिएगा। So where the total income does not exceed ढाई लाख, निल, ढाई से ढाई लाख से ऊपर लेकिन पांच लाख तक पांच परसेंट, पांच लाख से ऊपर लेकिन दस लाख तक बीस परसेंट, और दस लाख से ऊपर कितना भी चला जाए तीस परसेंट। सरचार्ज मैंने आपको पढ़ा ही दिया है। सरचार्ज के बाद सर आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, वो है मार्जिनल रिलीफ। अच्छा ये क्लैरिफिकेशन एक बात ध्यान ध्यान रखिएगा जरा, अगर एक रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका बर्थडे फर्स्ट अप्रैल को आता है, सिक्सटीएथ बर्थडे फर्स्ट अप्रैल को आता है, फर्स्ट अप्रैल 2020 को, याद रखिएगा वो उन्नीस बीस के लिए सीनियर सिटीजन बन जाएगा। सीनियर सिटीजन की डेफिनेशन क्या है? रेजिडेंट होना चाहिए, इंडिविजुअल है और सिक्सटी ईयर्स और मोर की एज है सर उसकी, सिक्सटी ईयर्स से लेकर सेवेंटी नाइन ईयर्स तक की एज हो उसकी, तो सिक्सटी ईयर्स की एज वो कब अटेन कर लेता है? थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को भी अगर वो अटेन कर लेता है, 2020 को भी, तो सर उसे हम सीनियर सिटीजन मानेंगे। उसका बर्थडे अगर फर्स्ट अप्रैल को है तो याद रखिएगा साठ साल का वो कब हो जाता है? वो हो जाता है थर्टी फर्स्ट मार्च को, राइट। तो ये चीज़ आपने जो है याद रखनी है। सेम एप्लीकेबल है सर एटी ईयर्स वाली लिमिट निकालने के लिए, यानी कि सुपर सीनियर सिटीजन की लिमिट निकालने के लिए। अब सुपर सीनियर सिटीजन कौन होता है? सुपर सीनियर सिटीजन सर एक व्यक्ति जिसकी सर एज जो है वो एटी ईयर्स और मोर है during the year. Come on, क्या एज है? एटी ईयर्स और मोर है ड्यूरिंग द ईयर, याद रखिएगा, और रेजिडेंट है, इंडिविजुअल है। फिर बात करते हैं फर्म और एलएलपी की। फर्म और एलएलपी पे सर कितना लगता है टैक्स का rate? Thirty percent, local authority thirty percent, cooperative society में सर बेफालतू के जो है स्लैब्स दे रखे हैं। और स्लैब्स क्या हैं सर? स्लैब्स हैं टेन थाउजेंड तक टेन परसेंट, टेन थाउजेंड से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में एक हज़ार जो ये आगे टेन परसेंट वाला प्लस ट्वेंटी परसेंट। सर ये क्यों पढ़ा रहे हो बेटा, ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आ जाएगा पेपर में, पूछ लेंगे एमसीक्यू में। फिर अगर बीस हज़ार से ऊपर चले तो तीन हज़ार तो सर ये आ गए, एक हज़ार ये वाले और दो हज़ार इसके बीच वाले, और फिर सर तीन हज़ार प्लस थर्टी परसेंट और जो भी अमाउंट एक्सीड कर रहा है बीस हज़ार से। कंपनी की बात करता हूँ, अगर कंपनी के केस में जो सर टैक्स के रेट चलते हैं, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें अमेंडमेंट भी है, अमेंडमेंट सर अमेंडमेंट वीडियो में कवर करा दूंगा आपको। सत्रह अट्ठारह सत्रह अठारह के लिए सर आपके ऊपर जो अगर आपका अगर आपका टर्नओवर चार सौ करोड़ से कम है तो सर जी twenty five percent of the total income. और in in any other case याद रखिएगा सत्रह अठारह का टर्नओवर देख रहे हैं, बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इसमें कि सत्रह अठारह का टर्नओवर क्यों देख रहे हैं। In any other case thirty percent of the total income. Foreign company की बात करें सर फोर्टी परसेंट का आपके ऊपर जो टैक्स लगता है। ये टैक्स रेट सर अभी आपने अगर सिर्फ बेसिक का चैप्टर पढ़ा तो अभी आपको नहीं पता होंगे, लेकिन एक बार बता देता हूँ, बीस परसेंट, दस परसेंट, वन वन टू ए पे दस परसेंट है एक्सीडिंग वन लाख, और वन वन टू पे बीस परसेंट है फ्लैट। ये सब आपको कैपिटल गेन के चैप्टर के साथ समझ आएंगे। ट्रिपल वन ए पे फिफ्टीन परसेंट है short term capital gain on equity shares, unit of equity oriented fund और unit of equity oriented fund जो है इनके ऊपर सर आपका अगर शॉर्ट टर्म है तो पंद्रह परसेंट का आपको टैक्स लगता है। Then one one five B B lottery thirty percent, one one five बहुत बड़ा डिविडेंड आया ten percent, one one five B B E जिसकी हम बात करते हैं सर सिक्सटी परसेंट जो है रेट लगता है इसके ऊपर, जो हमारे undisclose money investment expenditure etcetera था। Okay, one one five B B D A sir हम लोग पढ़ेंगे, कोई कोई चिंता की बात नहीं है। सरचार्ज पे सर मैंने इंडिविजुअल के सरचार्ज पे जो बात कर ली है। मार्जिनल रिलीफ एक बार जरूर बात करना चाहूँगा, ध्यान सुनिएगा। मार्जिनल रिलीफ कब लगता है याद रखिएगा, जब मेरा इंक्रीज इन टैक्स मेरी इंक्रीज इन इनकम से ज़्यादा होता है, बॉर्डर लाइन केसेस पे काम आता है। जैसे कि मेरी इनकम इक्यावन लाख, तो इक्यावन लाख की इनकम पे मेरा सर इनकम तो एक ही लाख बढ़ी है, लेकिन इस एक लाख की वजह से मेरी जो टैक्स है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इन दोनों का डिफरेंस, इंक्रीज इन टैक्स और इंक्रीज इन इनकम का डिफरेंस जो है वो आपको एज अ मार्जिनल रिलीफ मिल जाता है। अगर मेरा इंक्रीज इन टैक्स मेरी इंक्रीज इन इनकम से ज़्यादा है, मेरी इनकम बढ़ी इतनी, मेरा टैक्स बढ़ गया इतना, तो सर ये जो डिफरेंस है ये इसको बोलते हैं सर हम लोग मार्जिनल रिलीफ। न्यूमेरिकल सर मैंने पहले इसकी वीडियो बना के डाल रखी है, वो आप देख सकते हैं।
देन बात करते हैं सर सरचार्ज की, और सरचार्ज की बात कर लेते हैं सर। सरचार्ज के लिए मैंने अपनी बुक में जो है काफ़ी समराइज वर्जन जो है उस चीज़ों को बना रखा है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, सो फॉर्म एलएलपी का रेट हमें बताइए, सरचार्ज बारह percent if income exceeds one crore, cess जो है चार परसेंट। सेस सर हर किसी के केस में रहेगा ही रहेगा, याद रखिएगा सर। पहले टैक्स निकालते हैं, इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ, फिर रिबेट देते हैं। रिबेट देने के बाद सर अगर टैक्स बचता है उसके ऊपर सर हम लोग सरचार्ज चेक करते हैं, सरचार्ज के बाद सर हम लोग एजुकेशन सेस लगाते हैं। यानी चार एलिमेंट है, tax, rebate, surcharge, cess. Cess सबसे लास्ट में आता है, रिबेट सर दूसरे नंबर पे आती है, सरचार्ज उसके बाद होता है। रिबेट और सरचार्ज को एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे, क्यों? रिबेट की अपनी कंडीशन है sir, income must not exceed five lakh, और सरचार्ज की अपनी कंडीशन है इनकम एक्सीडिंग फिफ्टी लाख, राइट। चलिए लोकल अथॉरिटी पे सर सेस जो है कैसे लगता है, सरचार्ज जो है कैसे लगता है, सेम एज पार्टनरशिप फर्म और एलएलपी। कंपनी के ऊपर सर सरचार्ज कैसे लगता है वो बता देता हूँ मैं आपको। कंपनी के ऊपर सर जी सरचार्ज जो लगता है वो सात percent if income exceeds, if income is exceeding one crore but less than ten crore, and twelve percent if income exceeds twelve percent. Foreign company में सर दो और पाँच रहते हैं, यानी कि एक करोड़ से ऊपर दस करोड़ तक दो परसेंट और दस करोड़ से ऊपर पाँच परसेंट। ग्रेट। कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात करते हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी पे सर सेस जो है surcharge same as partnership firm हो गया और सर सेस आपका चार percent. Then rounding off of income and rounding off of tax के बारे में बात कर लेते हैं। Two eighty eight A, two eighty eight B. आप जो भी इनकम निकालते हैं सर उसे राउंड ऑफ करते हैं to the nearest multiple of rupee ten. पैसे वाले चीज़ों को इग्नोर करो, आप लास्ट डिजिट देखें, अगर वो फाइव या उससे ज़्यादा है तो नेक्स्ट मल्टीपल ऑफ टेन पे ले जाएं, फोर या उससे कम है तो प्रीवियस मल्टीपल ऑफ टेन पे ले जाएं। Same is the case with rounding off of amount payable and refund due, right. ये हमारे हमारे सर राउंडिंग ऑफ के दो पार्ट्स हो गए। तो यहाँ पे सर हमने सरचार्ज वगैरह सारी चीज़ें जो है कवर कर दी हैं प्रॉपरली। रिबेट सर हम लोग कवर कर चुके हैं बारह हज़ार पाँच सौ amount amount of tax payable. लीजिए सर, इस तरह से सर हमारा ये पूरा का पूरा चैप्टर जो है वो रिवाइज अच्छे से हो चुका है। <coughs> सॉरी, तुम्हारी भाभी याद कर रही, बीच में फोन भी कर रही थी। एनीवेज, अब सर क्या करेंगे, इस चैप्टर के एमसीक्यू भी कर डालते भाई जल्दी जल्दी सर। ना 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 ना, ऑल्दो मैंने क्लास में करवा रखे हैं तो लगभग सारे आंसर मार्क होंगे, बट बहुत आसान है। The basic source of income tax law is income tax act 1961। Domestic company कौन सी होती है? इंडियन कंपनी भी डोमेस्टिक कंपनी और ऐसी फॉरेन कंपनी जो सर डिविडेंड पेमेंट का अरेंजमेंट इंडिया में कर ले, इंडिया में कमाई हुई इनकम से, वो भी डोमेस्टिक कंपनी होती है। रेट ऑफ इनकम टैक्स याद रखिएगा, इनकम टैक्स एक्ट में भी होते हैं और फाइनेंस एक्ट में भी होते हैं। कुछ कुछ रेट्स इनकम टैक्स एक्ट में लिखे हैं, कुछ रेट्स फाइनेंस एक्ट के कुछ पार्ट्स में जो है वो लिखे हुए आते हैं। Surcharge applicable in case of firm याद रखिएगा सर बारह percent if income exceeds eleven crore, sorry one crore. Then in respect of non resident assessee, non resident assessee जिसकी एज साठ साल से ज़्यादा है लेकिन अस्सी साल से कम है, बेसिक एग्जेम्पशन क्या रहेगी? ढाई लाख। ये फेवरेट क्वेश्चन है सर एग्जामिनर का, फंसा सकता है आपको। फिफ्थ क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। इसके बाद अरे चल जा पापी, इसके बाद सर अगला क्वेश्चन डोमेस्टिक कंपनी के आपको सर रेट बताने हैं। डोमेस्टिक कंपनी पे सर अभी के मान अभी के लिए मान के लीजिए पच्चीस परसेंट का रेट लगता है, राइट। सरचार्ज की अगर बात करता हूँ डोमेस्टिक कंपनी पे तो सर याद रखेंगे सात और बारह, एक और दस, याद रखेंगे सात और बारह, एक और दस। यही फॉरेन कंपनी होती दो और पाँच, एक और दस याद रखते। ठीक है सर, आई गया फॉरेन कंपनी का केस भी।
दो और पाँच हमें याद रखना है, दो और पाँच, एक और दस। ओके, देन उसके बाद sir rate of tax applicable for a firm, firm के लिए सर फ्लैट रेट होता है थर्टी परसेंट का। ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है सर, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बच्चे इसमें गलती करते हैं। Where the total income of an artificial juridical person is four lakh ten thousand, the amount of income tax payable is rupees this and surcharge payable is this. तो यहाँ पे बस आपको हिंट दे रहा हूँ, आंसर निकालने से पहले याद रखिएगा रिबेट नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी बेटा? आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन है इसलिए जो है रिबेट नहीं मिलने वाली है। ओके चलिए, तो ये हो गए सर हमारे दस question. Eleventh question sir theory है, ट्वेल्थ क्वेश्चन भी थ्योरी है। आप उम्मीद करता हूँ सर आप लोग जो है ये थ्योरी को क्वेश्चन जो है कर लेंगे। ओके चलिए जी, ग्रेट। और इसी तरह आपसे ये भी उम्मीद करता हूं कि सर आप चैनल को लाइक करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और सबको जाके एडू नाइनटी वन ऐप के बारे में बताएंगे। Thank you very much, stay connected, stay जय हिंद। और हाँ, सीखते रहेंगे क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद मित्रों। बाय मित्रों, बाय।